एशिया की सबसे बड़ी लहसुन मंडी कोटा की भामाशा क्रिशी उपज मंडी है। यहां वर्तमान में लहसुन की आवक गिर गई है। लहसुन के लिए मंडी में ओफ सीजन चल रहा है। इसी के चलते 50-80 क्विंटल के बीच ही लहसुन की आवक हो रही है। जबकि सीजन मे यह 5-6,000 क्विंटल तक हो जाती है। दूसरी तरफ किसानों के पास भी लहसुन नहीं है। वो भी बचा कुचा लहसुन सोर समेट कर मंडी में लेकर आ रहे हैं क्योंकि मंडी में लहसुन के भाव आसमान पर है। इधर मांग होने के चलते व्यापारी भी लहसुन खरीदन के इच्छुक हो रहे हैं लेकिन उन्हें भी डिमांड के अनुरूप माल नहीं मिल पा रहा है। इसी के चलते दाम बड़े हुए हैं। कोटा भामाशाह क्रिशी उपज मंडी के सचिव का कहना है कि वर्तमान में मंडी में 25-28,000 रुपए प्रती क्विंटल लहसुन का दाम चल रहा है। जबकि एक्सपोर्ट क्वालिटी लहसुन के दाम 35-40,000 रुपए प्रती क्विंटल तक भी मिल रहे हैं। लेकिन यह लहसुन एक क्विंटल से भी कम मंडी में पहुँच रहा है। मंडी सचिव का यह भी कहना है कि लहसुन का मंडी में सीजन अप्रेल से लेक साथ ही नए लहसुन की आवक मंडी में शुरू हुई है लेकिन यह भी बहुत कम मात्रा में आ रहा है। 15 मार्च से मंडी में आवक शुरू होगी। साथ ही एक अप्रेल के बाद आवक बढ़ जाएगी। इधर कोटा के रिटेल बाजार की बात की जाए तो यहां 300-350 के भाव से लहसुन मिल रहा है। एरोडरम के नजदीक सबजी मंडी के व्यापारी अजय कुमार गौतम का कहना है कि वर्तमान में नया लहसुन न के बराबर आ रहा है। हालांकि अधिकांश लहसुन नीमच की तरफ से आ रहा है या हलका गीला या वजनी है। जबकि का कहना है कि मंडी में किसान बोली में जो भाव लगाता है। उसके बाद व्यापारी का मार्जिन, कमिशन, लेबर का खर्चा, मंडी टैक्स और ट्रांस्पोर्टेशन भी जुर जाता है। वहीं कोटा से कुछ लहसुन दक्षिन के इलाकों में भी भेजा जाता है। दूर एशिया लहसुन चित्तोरगर जिले के बेगूं की तरफ से आ रहा है। वहां लहसुन की फसल थोड़ी पहले आ गई है। इस लहसुन के दाम 16,000 रुपए प्रती क्विंटल के आसपास किसान को मिले हैं क्योंकि इसमें नमी काफी रहती है और इसी के चलते इसका वजन ज् मंदी में होता है। यहां के सेक्रेटरी का कहना है कि साल 2022-23 में करीब 11,000,000 लहसुन की आवक मंदी में हुई थी। वहीं साल 2023-24 में अब तक 7,25,000,000 लहसुन आया है। मंदी सचिव नागर का यह भी कहना है कि लगभग सीजन खत्म हो चुका है। ऐसे में अब ज्यादा ल वर्ष में ही लहसुन की आवक होगी। इस साल बीते साल से लगभग 3,75,000,000,000 लहसुन कम मंदी में पहुचा है। साल 2022 में लहसुन के किसानों को पूरे डाम नहीं मिले थे। इसी के चलते उन्होंने उतपादन नहीं किया और लहसुन का रखबा गिर गया था। साल 2022 में एक दशमलव एक पांच लाख हेक्टेयर में लहसुन की फसल किसानों ने उगाई थी। इस से बंपर उतपादन होने के चलते किसानों का लहसुन दो से लेकर 20 रुपए किलो तक बिका था। किसानों ने उतपादन कम करते हुए रखबा 2023 में घटाया और यह 51,448 हेक्टेय रह गया लेकिन दाम कम उतपादन के चलते आस्मान पर चले गए। किसानों को अच्छा खासा मुनाफ़ा लहसुन में मिलने लगा। जहां 2022 में किसान खून के आंसू रो रहे थे। 2023 में एक बीघा जमीन पर उन्हें लाखों का फाइदा हुआ। इसी के चलते 2024 में लहसुन का उतपादन बढ़ाते हुए 90,861 हेक्टेयर में उतपादन किया गया। ब्यूरो रिपोर्ट मार्किट टाइम्स टीवी